आइए शुरू करते हैं आज का view part one semester first, subject English literature है, paper fast है, English prose and writing skill. ये फर्स्ट पेपर है। काफ़ी दिनों बाद वीडियो अपलोड हो रहा है क्योंकि इसके बाद कम्युनिटी पेज को आप ज़रूर फॉलो करें, किया करें, क्योंकि वहाँ पर हम लगा देते हैं, जैसा आप वीडियो रिकमेंड करते हैं उसी तरीके से हम वीडियो बनाते हैं। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सब्जेक्ट मैं आपको बता ही चुका हूँ जो हमें पढ़ना है इसमें। इसमें लॉन्ग आंसर हम पढ़ेंगे, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है इसमें University Exam 2023 के लिए। यूनिट सेकंड है elements of short story, यानी कि जो short story होती है उसके तत्व क्या-क्या होते हैं, मेन पॉइंट क्या-क्या होते हैं, उनके बारे में पढ़ना है, जैसे कि plot, themes, characterization, narrative techniques and structure, language. ये पॉइंट हैं elements of short story के। यूनिट फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ आप जाके विजिट करें। अदरवाइज अगर कोई वीडियो नहीं मिल पाता है तो आप कमेंट में बताइएगा, उससे हम देख के आपका वीडियो प्रोवाइड करा देंगे। जल्द ही आपका जनरल English भी शुरू होगा, थर्ड सेमेस्टर चल रहा है। सबसे पहले मैं English कंप्लीट कराऊंगा, उसके बाद में पॉलिटिकल, और थर्ड सेमेस्टर के लिए आप मेरा दूसरा चैनल है Hemendra singh लेक्चर्स, उस पर भी विजिट करें, वहाँ भी आपको इसके वीडियो मिलेंगे। वीडियो अपलोडेड है थर्ड सेमेस्टर के, फर्स्ट सेमेस्टर भी अपलोडेड है। यहाँ पर first semester, second semester, third semester तीनों के वीडियो available हैं और आप बात करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। तो आइए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन हमारा है, देखिए, what are the elements of short story. Short story के क्या क्या तत्व होते हैं, इलैबोरेट मतलब उनकी व्याख्या कीजिए, उन्हें समझाइए। तो आइए अब हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा है, लॉन्ग आंसर है तो लंबा होगा, तो आप टेंशन ना लें। एग्जाम की डेट जैसी अपडेट आएगी आपको मिल जाएगा तुरंत। वी कैन से दैट, हम कह सकते हैं शॉर्ट टेल यानी छोटी कहानियाँ, लाइक ए नॉवेल्स, जैसे कि नॉवेल उपन्यास, is written in prose style, यानी छोटी कहानियाँ होती हैं या उपन्यास होते हैं, ये सब प्रोज स्टाइल में लिखे जाते हैं। There is a story character is setting a point of view and conflict and theme in the story. तो ऐसी कहानियाँ जो होती हैं उसमें कैरेक्टर्स होते हैं, यानी पात्र होते हैं, सेटिंग पॉइंट, उनके द्वारा बोले जाने वाले पॉइंट यानी कि कथन होते हैं, स्टेटमेंट होते हैं। View of a view conflict, युद्ध की कुछ नीतियाँ होती हैं, कुछ युद्ध जैसे होने वाले विचार होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसमें देख लेते हैं, it is usually narrative which means it tells story having a beginning, middle and end. यानी जब स्टोरी शुरू होती है, हम कोई भी देखते हैं तो उसमें तीन पार्ट होते हैं, ये बिगिनिंग स्टार्टिंग का, मिडिल मध्य का, जहाँ पर आप अक्सर देखते हो कोई फिल्म देखते हो उसमें लिखा था इंटरवल या इंटरमिशन, तो उसे मिडिल पार्ट कहते हैं। मिडिल में एंड, एंड और अंत।
As the theme suggest a short narrative in brief, और जो थीम होती है, जो नेम होता है सजेस्ट शॉर्ट नैरेटिव ब्रीफ, उसको शॉर्ट में हम व्याख्या कर देते हैं। A good rule of thumb of writers work exceeded, मतलब इन जो वर्क करते हैं लेखक राइटर, तो उनके जो वर्क होते हैं वो लगभग उसकी जो संख्या होती है वो पंद्रह सौ से लेकर सत्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार से लेकर सत्रह हज़ार वर्ड होते हैं एक कहानी में। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखते हैं। He or she, he or she is writing a novel, मतलब इसमें लिखने वाला पुरुष या महिला कोई भी हो सकती हैं। Elements of a compressed and often implied or imagined and a view free words a short condensed narrative. Characters are usually given or one or two attribute rather than being. मतलब इसमें जो करेक्टर्स होते हैं वो एट्रीब्यूट कहते हैं कि अपने द्वारा दिया गया या प्रस्तुत किया गया कोई भी स्टेटमेंट या फिर सॉन्ग। जैसे हम लोग अभी टीवी पर जो सेट इंडिया चैनल है उस पर काफ़ी प्रोग्राम आते हैं, बच्चों को एट्रीब्यूट दिया, तो इस तरीके से काफ़ी चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट है इसी में तो क्या होता है, attribute rather than being completely develop, जो कि पूर्णतः डेवलप हो जाता है, विकसित हो जाता है। And narratives are frequently entered on the single event following are the statement of the short story, elements of short story. Next आपको short story मिलेगी आपकी इसकी। बाकी इसमें पॉइंट दे दिए हमने, प्लॉट कई चीज़ें हैं इसमें, लॉन्ग क्वेश्चन कवर हो जाएगा हमारा पहला। The plot is the order in which events of the story occur, मतलब जो स्टोरी के अनुसार जो भी इवेंट्स ऑकर यानी उसकी ज़रूरत होती है उसी हिसाब से ही हम प्लॉट के द्वारा उस चीज़ को ऑर्डर करते हैं या उसको आगे बढ़ाते हैं। The story line should be structured in a sensible, जो स्टोरी होती है उसकी जो लाइनें होती हैं वो सेंसेबल होनी चाहिए, उसका जो स्ट्रक्चर है वो सेंसेबल होना चाहिए। नेक्स्ट है मैनर, और उसमें तौर तरीके भी होनी चाहिए। In the story there are five things to look for. ऐसे जैसे प्लॉट हमने अभी पढ़ा है तो प्लॉट के अंदर ये इसमें पाँच पॉइंट आप यहाँ पर दिए गए हैं, उनको देख लेते हैं। पहला पॉइंट है द एक्सी एक्सपीडिशन, तो the beginning of the story is events that lead up to them and introduction of the characters. जो एक्सपेक्टेशन होता है उसमें शुरुआत में ही क्या होता है, हम करेक्ट सारे करेक्टर से इंट्रोडक्शन हमारा हो जाता है कि उसमें कौन-कौन से करेक्टर हैं और उनका क्या रोल है।
नेक्स्ट है the rising action, the beginning of the conflict. The rising action, beginning of conflict, यानी युद्ध की शुरुआत, शुरुआत में युद्ध होता है। देयर आर कॉन्फ्लिक्शंस, और वहाँ पर बहुत सी लड़ाइयाँ होती हैं। द क्लाइमैक्स, आपने अक्सर देखा होगा क्लाइमैक्स सीन। क्लाइमैक्स सीन कहते हैं the climax is the most exciting part of the story. Climax scene जो होता है वो पूरे प्रत्येक स्टोरी का बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, एक्साइटेड पॉइंट होता है। क्या? Climax is the turning point and process the story's final point. जो क्लाइमैक्स सीन होता है वो स्टोरी के लिए हमारे लास्ट पॉइंट पर पहुंचा देता है, यानी फाइनल पॉइंट पे ले जाता है, या फाइनल पॉइंट पर हमारा क्लाइमैक्स सीन आता है। नेक्स्ट है the falling action. Falling action में क्या है? The events that occur as conflict begins to resolve in the final action. इसमें फॉलिंग एक्शन में होता है कि हम शुरुआत में देखते हैं युद्ध शुरू होता है, कॉन्फ्लिक्ट इन युद्ध के साथ शुरू होता है हमारा scene. After that the resolve of the final action, और लास्ट में अंतिम छोर पर हम पहुंच जाते हैं। फिर है डेन्यूमेंट। इसमें क्या होता है? The story is outcome is called the denouement. जो स्टोरी हम बाहर, यानी आउटकम जो बाहर आती है उसी को हम कहते हैं डेन्यूमेंट। नंबर पॉइंट सेकंड है इसमें, वो फर्स्ट पॉइंट के थे करेक्टराइजेशन, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। The short story relies heavily on the development of the characters. Story जो होती है उसमें जो short story होती है करेक्टर्स उसमें भी होते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट अच्छे तरीके से उनको उसमें रखा जाता है, किया जाता है। The tale resolve around us characters, जिसके द्वारा जो कहानी है वो पूरी उन करेक्टर्स के चारों ओर घूमती है। The protagonist and antagonist are the two main characters in the story. मैं इसमें दो करेक्टर होते हैं प्रत्येक कहानी में, एक विलेन होता है और दूसरा हमारा क्या होता है, हीरो होता है। Next, the protagonist is the central figure of the story. जो प्रोटैगनिस्ट होता है वो central figure of the story होता है, स्टोरी के केंद्र बिंदु होता है, यानी पूरी स्टोरी उसके ही इर्द गिर्द घूमती है। Because the main character is not always heroic. जो मेन करेक्टर होता है वो ऑलवेज हीरोइक जरूरी नहीं है कि वो हीरो ही हो। It is not always safe to label him to hero, और ना ही वो अपने आप के लिए हीरो के जैसे ही अपने आप को इस स्तर पर सेफ समझता है। He is or he or she the main character of the story. Story में जो करेक्टर होते हैं वो ही आर सी, मतलब या तो पुरुष होगा या फिर महिला होगी, दोनों में से एक ही होगा। And it not necessary for the antagonist to be the human creature. ज़रूरी नहीं है कि इसमें कि वो करेक्टर हो तो वो ह्यूमन ही हो।
नेक्स्ट है, और इसमें हम जो फर्स्ट सेमेस्टर का चल रहा है आपका सेकेंड सेमेस्टर के वीडियो अपलोड पर है और सिलेबस भी हम डाल चुके हैं दोनों पेपरों का, फर्स्ट सेमेस्टर English-Literature का और English लैंग्वेज का भी सिलेबस पड़ा हुआ है, प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, प्ले लिस्ट हमने बना रखी है। नेक्स्ट है, the character is not looking out of the main characters best interest, मतलब ऐसा कोई, मतलब कोई करेक्टर ऐसा अपने आप में लुकिंग में कोई खास वो नहीं रखता है, पर वो फिर भी अच्छा सबसे दिखता है। Nature is the interest in the various stories, remember the song. यहाँ पर एक सॉन्ग लिखा है, इसमें दिया गया है टू बिल्ड ए फायर, इस नाम का एक कलेक्शन है, तो ये इसका एग्जाम्पल है आपका। फिर है protagonist is forced the content hope that is leaves flight characters are, यानी कि वो उन पर किसी तरीके से कोई मतलब प्रभाव या दबाव नहीं होता है। नेक्स्ट है, यहाँ दिया हुआ आपको these those who do not alter during the story, और जो कुछ ऐसे होते हैं जो उस समय स्टोरी यानी कहानी के समय पर नहीं होते हैं। नेक्स्ट हमारा थर्ड पॉइंट है narrative techniques, very most important है कि किस तरीके से वो उसको विस्तारवादी बनाते हैं या उसकी व्याख्या करते हैं, एक्सप्रेशन करते हैं। नेक्स्ट है narratives are works that tell a story in the sense of event, मतलब जो नैरेटिव टेक्निक्स होती है वो उस कहानी के लिए जो घटनाएँ होती हैं उनके सेंस को उनको प्रदर्शित करता है। सिंपली डिस्क्राइब उनको व्याख्या करता है ए नैरेटिव स्टोरी, ऐसी को हम कहते हैं narrative story. Novel, drama, flaps, folk tales, short stories and poetry are among the narrative techniques. Narratives are works that tell a story in the sense of event, simply described a narrative story, novel, drama, flag and, uh, fl-, uh, folks, tales, short story, poetry are among the numerous genres of the literature they can be classified in a narrative techniques. मतलब ये यहाँ पर कहानियाँ हैं, आपके ड्रामा है, प्ले है, स्टोरी है, पोएट्री है, short story है और उपन्यास है, ये सारे क्या हैं, ये सभी नैरेटिव टेक्निक के आधार पर ही हम इनको क्लासीफाइड करते हैं। जैसे अभी आप देखते हो टेली में देखते हो या सिनेमा में देखते हो, तो लिखा है narrative can found in cinema, हम इसको सिनेमा में देख सकते हैं, म्यूजिक देख सकते हैं, थिएटर में देख सकते हैं। In addition to the literature, यही जो है साहित्य का कलेक्शन है। Narrative strategy provide the readers to the deeper understanding of the of what they are reading and assist them to understand what they are reading. मतलब यहाँ पर ये चीज़ टेक्निक से हम ये प्रोवाइड कराते हैं कि कौन सी कहानियाँ, उसकी क्या स्ट्रेटजी है, उसकी मतलब क्या मतलब टेक्निक है, उसको हम किस तरीके से प्रोसेस करते हैं और उसको क्या पढ़ रहा है वो समझने के लिए हमारे पास मतलब वो तरीका होना चाहिए।
फिर narrative techniques provide deeper रीमीनिंग, मतलब उस गहराई से, यानी गहराई से हम समझ सकते हैं उसका meaning. And over the reader and help to the reader use the imaginations and visual visualize situation. Narratives literary also known as literary devices. Literary यानी साहित्य के लिए हम आल्सो लिटरेरी डिवाइसेस के नाम से भी जानते हैं। इट इज़ एसेंशियल, ये बहुत ही प्रभावी है। नेक्स्ट है हमारा point understanding, understand the literary elements in the narratives includes such as things as setting, plot of the style, structure, characters and perspectives are voice of the story. Since literary techniques are the best understood in the context, context of one of these elements. और इनमें से उनका हम सारांश भी निकाल लेते हैं छोटा सा, जिसको हम प्रसंग कहते हैं, संदर्भ, प्रसंग आपने सुना होगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर क्या होता है? The structure contrast between short stories and novels are numerous. मतलब जो स्ट्रक्चर होता है वो बिटवीन short story यानी छोटी छोटी कहानियाँ, नॉवेल्स उपन्यास के बीच में होता है, बीच की कड़ी होती है। There are no chapters in the form of the story and scenes break symbolize like the Dickens three star. इस तरीके से आर अनकॉमन, मतलब जो स्टोरी होती है उसमें कोई सीन नहीं होता है, कोई चैप्टर नहीं होता है, डायरेक्टली सीधी कहानी शुरू हो जाती है। नेक्स्ट है restrictions explosions. Restrictions expansions is usually shorter because there are not room for the writing and the descriptions are generally shorter. मतलब उनका डिस्क्रिप्शन हो गया और जो शैली है वो सभी क्या होते हैं, वाइंडिंग होते हैं, उनका जुड़ाव होता है। Prefer story pages page such as prologues as well as epilogues and other addenda are usually absent. तो ये चीज़ें उसमें हमें अब्सेंट मिलती है, उनमें प्रेजेंटेशन नहीं होता है इनका। In the addition narrative devices linked with the genre are frequently used in short tales. जो एडिशंस नैरेटिव डिवाइसेस होती हैं वो हमारी जो है फ्रीक्वेंटली यूज होती हैं short story में, ठीक है। अब हम आ गए कंक्लूजन, हमारा क्वेश्चन फिनिश होने वाला है। तो आई होप वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, फर्स्ट टाइम विजिट करना चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों में कराइएगा, जिससे आपको निरंतर अपडेट मिल सके। क्योंकि मेरा गला ख़राब है अभी तक तो आवाज़ साफ नहीं आ रही थी, आज कोशिश की बनाने की, इसलिए काफ़ी दिनों बाद वीडियो अपलोड हुआ है।
Thus we can say that, इस प्रकार हम कह सकते हैं for the above और the elements of short story, जो ऊपर हमने जो एलिमेंट्स तत्व स्टोरी के देखे हैं, and without these no story can be completed, और इनके बगैर कोई भी स्टोरी कंप्लीट नहीं हो सकती। तो आई होप, मुझे उम्मीद है आप वीडियो पसंद करेंगे और दोस्तों में शेयर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. अभी भी गले में दिक्कत है मेरे, जल्दी जल्दी मैं अभी दवा ले रहा हूँ, जैसे ही ठीक हो जाएगा आपको पर डे वीडियो मिलेगा। Thank you. और प्ले लिस्ट पर विजिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा वीडियो कैसा लगा, और कंटेंट आपको पीडीएफ में मिल जाएगी फ्री, उसका कोई आपको कॉस्ट नहीं करना है। जितना मैंने वीडियो अपलोड किए हैं मैं आपको बता दूंगा कि किस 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 मेरे पास पीडीएफ available है, वो आपको एज ए फ्री कॉस्ट मिलेगी, कोई पैसा नहीं जाएगा उसका। Thank you.